नमस्कार बच्छों, आप सभी को नारेना अमेजिंग असिमेंट में स्वाड़त है आज का हमारा असिमेंट है बड़ा पाठ है घर प्यारा घर प्यारा पाठ से संबने तो एक छोटा सा व्या करनाम शुर। मैं आपके सामें रखने जारा हूँ देखे, नीचे देवे वाक्यों में से संया और क्रिया शब्द छांट कर लिखो, क्या करना है, संया और क्रिया शब्द छांट कर लिखना है या शब्द वाक्यों दिया हुए है, उनमें कोन सा शब्द संया शब्द है और कोन से शब्द क्रिया शब्द है हम यहाँ अलग करके लिखना है ठीक बड़ा चलो देखे पहले पूरे वागी मैं पड़ोंगा ध्यान से सुने कैसे मच्छर तहल रहे हैं कहां चींडिया दोडी जाती और चिपकली को तो देखो पंची कैसे जपट रहे हैं पंची कैसे जपट रहे है देखे यहां पर संया शब्द संया का मतलब है किसी व्यक्ति वस्तु किसी प्रानी और या भाव के नाम को हम क्या कहते हैं संया शब्द कहते हैं यह पर्टिकलर कोई भी शब्दों के नाम हम बताते हैं उनको सम्याशब्त कहते हैं वाक्य में जो नाम दिखाए दिए रहे हम इसमें लिखना है और फिर एक क्रिया कैसे मालब पड़ेगा किसी कारिका होना होके यहने आइसे याद रख लिजिए कि हमारे हिंदी में क्रिया शब्त हमेशा अन्त में रहेगा कहा हैं आन्त में देखिए मैं आपको दे दिया कैसे मच्छर टहलना क्या होता है क्रिया शब्द है, फिर इसमें कौन तर रहे हैं, मच्छर, यह जो मच्छर, जो शब्द है, यह सम्या शब्द है, तो सम्या में मच्छर, सम्या में मच्छर, और अंत में क्या दिया हुआ है, तहल रहे है, पूरा लिप दीजिए, कुछ नहीं, तहल रहे, वह अच्छंदों है तहल रहे है क्रियाशवत है कहां चींटिया दोडी जाती उसमें क्या है नाम क्या दिखाएदेरा किसी प्राणी का नाम दिखाएदेरा है था चींटिया यह क्या होता है संग्याशवत और अन्त में क्या यह क्या कर रहे हैं दोडी जाती जो है क्रियाश्ट है दोडी जाती त्रेलिंग बहुत चाहिए अओ छिपकली को तो देखो इसमें क्या नाम दिखाए देरा आपको छिपकली यह चिपकली क्या है हाँ संया है छिपकली और अन्त में क्या दिया है देखो देखना क्या होता है क्रियाश्ट देखो अन्त में देखे पंची कैसे जपट रहे हैं पंची कैसे जपट रहे हैं उसमें क्या नाम क्या दिखाए है पंची, पंची क्या होता है बड़ा, संया, पंची, और जपट रहे हैं, यह क्या होता है, क्रिया रोप है, देखिए, जपट, तो इस प्रकार से हम वाक्य पड़े हैं, और वाक्य में से हम संया शब्द को और क्रिया शब्द को अलग करें, चांटे हैं, तो इसी प्रकार से आपको मैं अगले असिमेंट में दूसरे विश्य की असाथ आपकी सामने आओंगा, जब तक तन्यावर बच्चे हो,